मैं आजलाल के लिए से फिर बार एक अपनी पीड़ा व्यक्त करना चाहता हूँ एक समाज के नाते हमें गंबीरता से सोचना होगा हमारी माता हो बेहनों बेटियों के प्रति जो अत्याचार हो रहे है उसके प्रति देश का अक्रोस है अब समाई की मांग है कि जिनको सजा होती है उसकी व्यापक चरता हो ताकि ऐसा पांप करने वालों को भी दर पैदा हो कि ये पांप करने की हालत ये होती है कि फांसी पर लटकना पड़ता है और मुझे लगता है कि ये डर पैदा करना बहुत जरूरी है आज अनेक शेत्रों में आज हमारे रक्षा शेत्र में देखिए हमारा एरफोर्स हो हमारी आर्मी हो हमारी नेवी हो हमारा स्पेस सेक्टर हो आज हमारी महिलाओं का हम दमखम देख रहें देश के लिए लेकिन दुसरी तरफ कुछ चिंता की बाते भी आती हैं और मैं आजलाल के लिए से फिर बार एक अपनी पीड़ा व्यक्त करना चाहता हूं एक समाज के नाते हमें गंबीरता से सोचना होगा जो हमारी माता हो बेहनों बेटियों के प्रति जो अत्याचार हो रहे हैं उसके प्रति देश का अक्रोश है जन समयने का अक्रोश है इस अक क्रोश को मैं महसूस कर रहा हूँ इसको देश को समाज को हमारी रवज्ज सरकारों को गंबीरता से लेना होगा महिलाओं के विरुद्ध अपरादों की जल्द से जल्द जाच हो राक्षसी कृत्य करने के वालों को जल्द से जल्द कड़ी सजाँ हो वो समाज में विश्वात पैदा करने के लिए ज़रूरी है मैं ये भी बताना चाहूंगा कि जब बलातकार की महलाओं पर अत्याचार की घटनाएं घटती हैं तो उसकी बहुत चर्चा होती है बहुत प्रचार होता है मिडिया में छाया रहता है लेकिन जब ऐसे राक्षे सी मनोवृत्ती व्यक्ति को सजा होती है तो वो खबरों में कही नजर नहीं आती है कौन में कही पड़ा रहता है अब समय की मांग है कि जिनको सजा होती है उसकी व्यापक चर्चा होता कि ऐसा पाप करने वालों को भी दर पैदा हो कि ये पाप करने की हालत ये होती है कि फांसी पर लटकना पड़ता है और मुझे लगता है कि ये डर पैदा करना बहुत जरूरी है